आप सब कैसे हो? आज हम लोग क्लास एट का एक्सरसाइज 2.2 का क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट को सॉल्व करेंगे, जिसमें लिखा हुआ अगर आपको किसी संख्या से, ध्यान रखें बच्चों, किसी संख्या से वन बाई टू घटाने घटाने का मतलब होता है बच्चों माइनस, और परिणाम को, परिणाम का मतलब होता है रिज़ल्ट को वन बाई टू से गुना करने पर वन बाई एट प्राप्त होता है तो संख्या क्या है? तो हम लोग क्या करेंगे बच्चों, संख्या को एक्स मानेंगे, तो लिखेंगे माना कि माना कि संख्या इक्वल में एक्स, संख्या इक्वल में एक्स। अब बोला है संख्या से वन बाई टू घटाना है, तो लिखेंगे संख्या से वन बाई टू घटाएँगे, और घटाने के बाद जो परिणाम, परिणाम का मतलब रिजल्ट, रिजल्ट को कितने से गुना करना, वन बाई टू से, तो यहाँ वन बाई टू से गुना कर देंगे तो वन बाई एट प्राप्त होता है, प्राप्त का मतलब रिजल्ट होता है, तो वन बाई एट। अब दोनों में क्या मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे जो रिजल्ट हो जाएगा, एक्स को वन से करेंगे तो एक्स, और नीचे यहाँ कुछ नहीं तो वन मानेंगे, तो टू को वन से करेंगे तो टू, यहाँ पे वन वन जा बच्चों वन होगा, और टू टू जा फोर, इक्वल में वन अपॉन एट, और यहाँ माइनस है तो इधर क्या जाएगा प्लस हो जाएगा, तो एक्स बाई टू इक्वल में हो जाएगा वन बाई एट, और माइनस में है तो उधर जाएगा प्लस हो जाएगा वन डिवाइड बाई फोर। तो इसका एलसीएम के हेल्प से क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे, तो एट और फोर का एलसीएम आएगा eight, one plus one, eight के टेबल में एट वन नंबर पे, या फोर के टेबल में एट दो नंबर पे आएगा, इक्वल में जाएगा x upon two, x upon two equal में जाएगा वन वन जा one plus two divide by eight, x divide by two, एक में दो को ऐड करेंगे थ्री, और यहाँ पे क्या है टू डिवाइड के फॉर्म में, तो इधर आकर मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो three upon eight into two, तो टू से एट कर जाएगा फोर नंबर पे, तो थ्री अपॉन फोर, तो जो संख्या है बच्चों थ्री बाई फोर आया। तो लिखेंगे संख्या इक्वल में थ्री डिवाइडेड बाई फोर। अगर बच्चों वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना चैनल को ना भूले, दोस्तों से शेयर करना भी ना भूले। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर टू को सॉल्व करेंगे। बच्चों क्वेश्चन नंबर टू में गिवन है एक आयतकार की लंबाई, अंडरलाइन करें लंबाई उसके चौड़ाई के दो गुने, अंडरलाइन करें दो गुना, दो गुना का मतलब होता है डबल, डबल से दो मीटर अधिक है, अधिक का मतलब ज़्यादा है। यदि इसका परिमाप 154 मीटर है तो इसकी लंबाई और चौड़ाई ज्ञात करें। तो हम लोग क्या करेंगे बच्चों, चौड़ाई को एक्स मानेंगे, तो लिखेंगे माना कि, क्योंकि क्वेश्चन में बोला हुआ कि जो लंबाई है उसके चौड़ाई से दो गुना है, तो पहले क्या करेंगे चौड़ाई को मानेंगे, तो लिखेंगे माना कि, माना कि आयत की चौड़ाई, इंग्लिश में बोलेंगे बच्चों ब्रेथ ऑफ रेक्टेंगल, इक्वल में एक्स, जिसको बी बोलेंगे। तो बी इक्वल में क्या होगा बच्चों, एक्स, और लंबाई, लंबाई को हम लोग किसे रिप्रेजेंट करते हैं, एल से, तो एल करेंगे। पहले क्या बोला बच्चों, दो गुना, दो गुना का मतलब डबल होता है, तो दो से क्या कर देंगे, गुना कर देंगे, और अधिक बोला, कितना अधिक बोला बच्चों, दो, तो दो क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। और आयत का परिमाप का फॉर्मूला होता है पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल, तो लिखेंगे यहाँ पे आयत का परिमाप, परिमाप, जिसको इंग्लिश में बोलेंगे बच्चों पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल, जिसका फॉर्मूला होता है two bracket L plus B, लंबाई प्लस चौड़ाई। परिमाप गिवन है वन फिफ्टी फोर, तो यहाँ लिखेंगे वन फिफ्टी फोर इक्वल में हो जाएगा टू, लंबाई गिवन है टू एक्स प्लस टू, तो यूज करेंगे टू एक्स प्लस टू और चौड़ाई गिवन है एक्स, तो हो जाएगा। अच्छा यहाँ नंबर क्या है बच्चों, मल्टीप्लाई में, तो इधर का डिवाइड, तो one fifty four divided by two, और टू एक्स में एक एक्स को ऐड करेंगे तो क्या जाएगा three x plus two, cutting करेंगे तो क्या जाएगा बच्चों सेवेंटी सेवन, तो यहाँ हो जाएगा सेवेंटी सेवन इक्वल में three x plus two, plus तो क्या था माइनस, तो seventy seven minus two equal में थ्री एक्स। ध्यान रखें बच्चों नंबर को नंबर की तरफ लेके जाते हैं, अब प्लस में रहता तो क्या होता माइनस, तो माइनस करेंगे तो सेवेंटी फाइव इक्वल में हो जाएगा थ्री एक्स, और यहाँ पे क्या है मल्टीप्लाई है तो डिवाइड हो जाएगा, तो एक्स का जो रिजल्ट हो जाएगा एक्स इक्वल हो जाएगा seventy five divide by three equal हो जाएगा ट्वेंटी फाइव मीटर में, तो क्या जाएगा मीटर हो जाएगा। और एक्स को हम लोग क्या माने थे बच्चों, एक्स को माने थे चौड़ाई, तो हो जाएगा आयत का चौड़ाई, आयत का चौड़ाई एक्स माने थे बच्चों, एक्स कितना आ गया ट्वेंटी फाइव, तो हो जाएगा ट्वेंटी फाइव मीटर, और लंबाई है टू एक्स प्लस टू। अब यहाँ एक्स का रिजल्ट क्या रखेंगे बच्चों ट्वेंटी फाइव, तो two into twenty five plus two, तो दो को अगर पच्चीस से करेंगे तो फिफ्टी प्लस टू, तो क्या हो जाएगा फिफ्टी टू मीटर। तो चौड़ाई का रिजल्ट आ गया बच्चों, एक्स कर देते हैं ट्वेंटी फाइव मीटर, और जो लंबाई हो गया फिफ्टी टू मीटर। बच्चों क्वेश्चन नंबर थर्ड में गिवन है एक समद्विबाहु त्रिभुज। समद्विबाहु त्रिभुज क्या होता है बच्चों, जिसकी दो भुजा क्या होती है बराबर होते हैं, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं आइसोसेलेस ट्रायंगल। आधार फोर बाई थ्री सेंटीमीटर है, उसका परिमाप four two divide fifteen centimetre है, इसके दो बराबर भुजा की माप ज्ञात करें। यहाँ लिखा भी बच्चों दो बराबर भुजा, जिसकी दो साइड क्या होती है बराबर होती है, उस त्रिभुज को बोलते हैं समद्विबाहु त्रिभुज। तो लिखेंगे माना कि बराबर भुजा की लंबाई, बराबर भुजा की लंबाई एक सेंटीमीटर है। किसमें बच्चों? एक सेंटीमीटर में तो सेंटीमीटर। तो कुछ इसका डायग्राम इस तरीके का बनेगा। बराबर जो साइड है बच्चों कितने का है? एक्स का। तो ये भी एक्स है तो ये भी क्या एक्स हो जाएगा। और इसका जो आधार गिवन है, बेस जो गिवन है four divide by three centimetre. इसको मान लेते हैं ए, इसको मान लेते हैं बी, इसको मान लेते हैं सी। परिमाप का मतलब होता है बच्चों सभी साइड को जोड़कर आउटर सरफेस को जोड़ना, आउटर पार्ट को जोड़ना। तो लिखेंगे त्रिभुज का परिमाप, त्रिभुज का परिमाप जिसको पेरीमीटर ऑफ ट्रायंगल बोलेंगे। तीनों साइड को जोड़ना होता है बच्चों, तो ए बी हो जाएगा A B plus B C और प्लस सी ए, जिसका परिमाप गिवन है क्वेश्चन के अंदर four divided by two into fifteen. A B का लेंथ है एक्स, बी सी है फोर अपॉन थ्री और सी ए कितना है एक्स है, तो एक्स यूज करेंगे। पंद्रह को चार से करेंगे तो साठ, साठ में दो ऐड करेंगे तो सिक्सटी टू बाई फिफ्टीन। किस तरह के बच्चों? पंद्रह को चार से गुना कर दे साठ, साठ में दो को ऐड कर दे सिक्सटी टू, नीचे फिफ्टीन है तो फिफ्टीन को ऐड कर दिए। एक्स कितना बार बच्चों? टू, दो बार है तो two x plus four divide by three. और यहाँ पे नंबर क्या बच्चों? प्लस में, तो इधर का माइनस हो जाएगा, तो सिक्सटी टू डिवाइड फिफ्टीन और फोर अपॉन थ्री क्या प्लस में, तो इधर का minus four upon three equal में हो जाएगा टू एक्स। और फिफ्टीन और थ्री का एलसीएम क्या जाएगा बच्चों? फिफ्टीन इक्वल में है टू एक्स। ऊपर में क्या है सिक्सटी टू फोर, फिफ्टीन के टेबल में फिफ्टीन वन नंबर पे और थ्री के टेबल में फिफ्टीन फाइव नंबर पे, तो sixty two minus five four जा ट्वेंटी डिवाइडेड बाई फिफ्टीन इक्वल में हो जाएगा टू एक्स। जब माइनस जब माइनस करेंगे तो रिजल्ट आएगा forty two divided by fifteen equal में टू एक्स। और यहाँ टू एक्स के साथ दो क्या है मल्टीप्लाई में, तो इधर का डिवाइड होता है। एक्स का जो रिजल्ट आएगा forty two divide by fifteen और यहाँ पे दो किसमें है तो मल्टीप्लाई में, तो इधर का डिवाइड में, तो दो से कट जाएगा ट्वेंटी वन पे, अब थ्री से कट जाएगा थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन और थ्री फाइव जा फिफ्टी, तो सेवन अपॉन फाइव किसमें सेंटीमीटर में। तो जो समान साइड का जो लंबाई हो गया बच्चों सेवन अपॉन फाइव सेंटीमीटर। तो लिखेंगे बराबर भुजा की लंबाई Seven upon five centimetre. इसको मिक्स फ्रैक्शन में करें तो वन टू और फाइव सेंटीमीटर, क्योंकि जब इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव फाइव में दो ऐड करेंगे तो सेवन, सेवन डिवाइडेड फाइव, तो या सेवन अपॉन फाइव लिखेंगे, one two divided by five centimetre. अगर बच्चों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना चैनल को ना भूले। कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में उससे ज़रूर लिखें। Thank you.